अस्सलाम वालेकुम जी स्टूडेंट, आज है हमारा टॉपिक नंबर 18 Laplacians। हमने Laplacian स्टडी करना है। ये क्या है? It is a second order differential operator. हमारे पास एक डिफरेंशियल ऑपरेटर था जिसको हमने नोट किया था partial derivative with respect to including variable x. तो हम क्या कहेंगे? Second order differential operator. इसका हम एक दफ़ा मज़ीद डेरिवेटिव लेंगे तो it is a second order differential operators. इसको हम कहेंगे Laplacians. ये हमें गिवन स्टेट इस फॉर्म में हम लिख सकते हैं del operator dot product with del operator और डेल स्क्वायर और चेंज, ये चेंज की साइंस है, या डेल स्क्वायर लिखें आप या फिर इसका चेंज लिखें। Differential function then the Laplace of u is defined. अगर हमारे पास एक you vectors है तो हमने इसका Laplacian कैसे लेना है? चेंज इन you करेंगे या फिर डेल ऑपरेटर स्क्वायर you, या फिर हम इसको डिनोट करेंगे del multiply by del dot u. ये हमारे पास नोटेशंस हैं इसको शो करने के लिए। इसको हम ओपन करके देखते हैं हमारे पास डेल ऑपरेटर का क्या फंक्शन होता है। Partial derivative with respect to x plus partial derivative with respect to y plus partial derivative with respect to z. I j k ये यूनिट वेक्टर है। फिर मल्टीप्लाई बाय डेल, डेल को इतना मल्टीप्लाई कर दिया। अगर दो ये आई मल्टीप्लाई बाय आई हो तो रिजल्ट हमारा कितना आता है? वन। वन इधर हमने साथ लिखा नहीं। फिर जे वाले को जे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, के वाले को के वाले के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। ये है हमारा डॉट प्रोडक्ट, इसको हम कहते हैं डॉट प्रोडक्ट। तो ये हमारे पास आ गया second partial derivative with respect to x plus second partial derivative with respect to y, second partial derivative with respect to z. ये इस नोटेशन को हम ये कहते हैं। It is a scalar operator. हमारे पास जो डेल ऑपरेटर था ये ये it is a vector operator. Del multiply by del, दो हमारे पास वेक्टर्स क्वांटिटीज आपस में मल्टीप्लाई हो तो गिव अ स्केलर। ये हमारे पास स्केलर ऑपरेटर है because यहाँ पर I J and K unit vector की नोटेशंस नहीं मौजूद है। अगर हमारे पास यूनिडायरेक्शनल हो, इसको हम कहते हैं यूनिडायरेक्शनल। अगर हमारे पास टू डी हो तो ये है, तो ये हमारे पास नोटेशन। अगर थ्री डी हो एक्स वाई एंड जेड तो ये वाला हमारे पास फार्मूला होगा। डेल ऑपरेटर हमने Laplacian, इसको हम डेल ऑपरेटर कहेंगे या फिर Laplacian, Laplacian of a phi, इधर फाई मल्टीप्लाई हो जाएगा, फाई मल्टीप्लाई हो जाएगा, फाई मल्टीप्लाई हो जाएगा। फाई का आपने एक्स के लिहाज से दो दफ़ा पार्शियल डेरिवेटिव लेना है, फिर प्लस करना है, फिर दो दफ़ा वाई का लेना है, फिर दो दफ़ा जेड का लेना है। अगर ये टर्म सारी इक्वल हो जाए ज़ीरो तो इसको हम क्या कहेंगे? It is a harmonic function. ये हमारा हार्मोनिक फंक्शन होगा और ये वाली इक्वेशंस को हम कहेंगे लेप्लास इक्वेशंस। ये एमसीक्यू भी आपसे एग्जाम में आ सकता है।
लैप्लास ऑपरेटर्स को हम पोलर फॉर्म में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं। इसके लिए हमारे पोलर फॉर्म्स कौन सी होती है? ये हमारे पास कार्टेशियन सिस्टम्स है, ये हमारा रेडियस आर है और ये थीटा है। अगर रेडियस आर थीटा इंक्लूड हो तो हमारे पास लेप्लास फंक्शन क्या होगा? ये हमारे पास पोलर फॉर्म में होगा ये वाला फार्मूला। अगर हमने लेप्लास लिया है किसका, एक फाई है हमारे पास फंक्शन है, उसका हमारे पास फार्मूला क्या होगा? Partial derivative with respect to theta का लेंगे हम दो दफ़ा positive sign, one over r radius, one over r, फिर partial derivative of phi with respect to r, इधर थीटा के लिहाज से है, फिर आर का positive sign, one over r square, one over r square, फिर पास से partial derivative of phi with respect to theta, second partial derivative ये है हमारे पास। और लेप्लास इक्वेशंस को हम किधर किधर यूज़ करते हैं? Differential diffusion equations, heat and flow, gravitational potential and quantum mechanics. ये मुख्तलिफ ब्रांचेज हैं फिजिक्स की जिधर हम यूज़ करते हैं। तमाम स्टूडेंट चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। जज़ाकल्लाह, खुदा हाफिज़।